इतना काम इस दस साल के अंदर हुआ है देश की सुरक्षा सुनिश्चित हुई है आंत्रिक सलामती है टेर्रिजम और नक्सलिजम पर पूरा सिकन्जा कसा गया है देश का अर्थतंत्र 11 नंबर से 5 नंबर पर आया है डिजीटल इंडिया और स्टार्टप पूरी दुनिया में चर्चा का मुद्दा बने हुए है हमारी बैंकों का जो खस्ता हाल हमें मनमोन सिंग दे कर गए थे उ एक और हर्थ शेत्र में सफलता प्राप्त करने वाला और देश को आगे बढ़ाने वाला नेतृत्व स्री नरेंद्र मोदी का है तो दूसरी बार 20-20 बार लॉंच करने के बावजूद भी राहूल यान लॉंच नहीं कर पा रहा है 21 बार लॉंच करने का अभी प्रयास हो र कैसे सबसे घरीब घरों जी चाय बेचने वाले के घर में पैदा हुए नरेंद्र मोदी जी है जो घरीबों की वंचीतों की पिछडों की दलितों की और ट्रैबल्स की सम्वेद नाथ भी जानते हैं और उनकी जरूरयत ओंगों मित्रों जहां तक सवाल है देश की जनता का देश की जनता तै करकर बैठी है कि यह चुनाव नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाने का चुनाव है और हम सब को पूरा विश्वास है कि 400 के ज्यादा सीटों के साथ मोदी जी फिर से एक बार इस देश का प्रधान मंत्री बनेंगे मित्रो मैं तेलंगाना की भी जरूर बात करना चाहता हूं तेलंगाना को जब बनाया गया तब तेलंगाना रेवेन्यू सर्प्लस टेट था आज तेलंगाना पर लाखो करोडो रुपय का रून है और 80,000 करोड़ रुपय हर साल रून चुकाना में तेलंगाना को चुकाना पड़ता है बी आरेस और कॉंग्रेस की सरकारों ने तेलंगाना के विकास को डिरेल किया है जब मोदी जिन ये 10 साल में तेलंगाना के विकास के लिए धेर सारे घाम किये है 14-15 में संयुक्त अंधरप्रदेश की ग्रांट 63,000 करोड थी 15,000 करोड रुपया मिलती थी संयुक्त अंधरप्रदेश को 15,000 करोड रुपया ग्रांट मिलती थी आज इलगबग 63,000 करोड रुपया मिलती है मतलब 4 गुना ग्रांटीन एड में बडोतरी करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है इसके अलावे तेलंगाना में 1,65,000 करोड रुपया हमने सडक निर्मान के लिए 32,000 करोड रुपया रेलवे के विकास के लिए और 7,000 करोड रुपया एरपोर्ट के उत्थान के लिए देने का काम किया है तो एक प्रकार से हमने आजादी के बाद एक दसक में कभी भी तेलंगाना को न मिला हो इतना फन नरेंद्र मोदी जी ने दिया है इसके अलावे 900 करोड के लागत से समक्का सरक्का सेंट्रल ट्राइबर उनिवर्सिटी बनाने का काम हमने किया है राष्ट्रिय हल्दी बॉड बनाया है 3300 करोड से राम गुंडम फटिलाजर एंड केमिकल लिमिटेड आरेप सी एल को फीर से शुरू करने की घोशना किये है और दूसरी और दोनों पार्टियां बी आरेस और कॉंग्रेस पार्टी वो वाट बेंक की पोलिटिक्स और ब्रश्टाचार में आकंठ डुबे हुए परिवारवाद, करप्सन, बैड गवर्मेंट, गवर्ननस और एपिस्मेंट ये चारों नासुरों ने तिलंगाना की जनता को बड़ा परिसान किया हुआ है और मुझे विश्वास है तिलंगाना की जनता, इस बर भारती जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत के साथ मोधी जी के समर्थन में ज्यादा से ज्यादा र्याकोड सांसद यहां से चुना कर भीजेगी चाहे BIRS की सरकार हो, चाहे कॉंग्रेस की सरकार हो, सरकार का स्टियरिंग वील हमेशा OVC के हाथ मेरा है इस दोनों ने एपिस्मेंड के अपने थियोरी को आगे बढ़ाते हुए सरकार चलाने का ठेका बिल्कुल मजलीस को आउट्सोर्स किया हुआ है ये लोग CA का विरोध करते हैं, 370 हटाने का विरोध करते हैं, सर्जिकल स्ट्राइक पर क्वेस्चन खड़े करते हैं, PFI का समर्थन करते हैं, रोहंग्या को देश में आने जाने देने का गुसपेट का समर्थन करते हैं हिद्राबाद मुक्ती संग्राम दीन मनाने की परंपरा बंद करते हैं, राम नौमी पर भद्राचलम को पवित्र वस्त्र भेट करने की परंपरा भी इन्होंने बंद कर दी हैं, और सबसे बड़ी बाद जो पूरे देश के लिए और विशेशकर ST, SC, OBC के लिए हानिकारक है, इन्होंने चार प्रतिसत मुस्लिम आरक्षन तिलंगाना के अंदर इंटर्डीस किया है, ये चार प्रतिसत मुस्लिम आरक्षन सीधा सीधा ST, SC, OBC के आरक्षन पर, रिजर्विशन पर डाका है, और हम ये निश्चित रुप से कहते हैं, जब भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार आएगी, यहां से हम मुस्लिम आरक्षन को समाप्थ कर देंगे, भायो बैनो, BRS के घोटाली की बड़ी सूची मेरे पास है, और कॉंग्रेस के घोटाली की बड़ी सूची भी मेरे पास है, मगर मैं बहुत ज्यादा नहीं जाता चाहता, परन्तु कॉंग्रेस की वादा खिलाफी के बारे में जरूर कहना चाहता हूँ, उन्होंने कहा था, कि हम दो लाक रुपिया का करज माप करेंगे और ये भी कहा था सोनिया जी के जन्म दिन के दिन पर कहेंगे हम सब तो मानते थे सरकार बनेगी तो कर देगा मगर उसमें एक पेच था सोनिया जी के कौन से जन्म दिन पर वो नहीं कहा तो सरकार बनने के बाद इतने दिन हो गए मगर 2,02 रुपिय का भी किसानों का कर्ज माप नहीं हुआ किसान को हर साल 15,000 देने का वादा किया था वो भी पुरा नहीं है खेती हर मदूरों को 12,000 देना था वो भी पुरा नहीं हुआ हर क्विंटल अनाज पर MSP पर 500 रुपिया बोनस देना था वो भी नहीं दिया स्टूडन्ट को 5 लाग तक की क्रेडिट लाइन देने थी वो भी नहीं दिये गई बच्चियों को कॉलेज जानते वक्त स्कुटी देने का वादा किया था वो भी पुरा नहीं हुआ हर मंडल में एक इंटरनेशनल स्कुल खोलने का वादा किया था वो भी पूरा नहीं हुआ वादा एक ही पूरा हुआ जो उन्होंने अपने हाई कमांड को किया था कि पूरे भारत के चुनाव लडाने का फंड वो तेलंगाना से प्रेज है कॉंग्रेस पार्टी ने तेलंगाना को रेवंत रेड़ी जी ने तेलंगाना को कॉंग्रेस का एटीम बनाने का काम किया है मित्रो कॉंग्रेस पार्टी आज एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स के लिए अपनी वॉट बैंक के लिए इस कगार पर पहुँची है कि वो और उनके साथी नेता मनिसंकर एयर जी और फारुक अब्दुला जी एटम बॉम पाकिस्तान के पास है ऐसा कहकर पाक उक्क्यूपा को जंता पार्टी मानती है कि हम कभी भी पाक उक्कूपाई कस्मिर परसे हमारा अधिकार जाने नहीं देंगे पाक उक्क्यूपाई कस्मिर भारत का हिस्सा है ये इतने डेस्परेट हो गए कि जूट फेलाने से बाज नहीं आते हो कह रहे हैं मोदी जी को 400 सिटे मिली तो मोदी जी आरक्षण को समाप्त कर दें मैं आज आप लोगों के माद्यम से देश की जनता और विशेश कर तेलंगाना की जनता के सामने स्पष्ट करना चाहता हूँ दस साल से मोदी जी के पास पूर्ण बहुमत भारतिय जनता पार्टी ने कभी रिजर्विसन को हाथ नहीं लगा है हमने हमारे पूर्ण बहुमत का उप्योग धारा 370 को समाप्त करने के लिए किया है कॉंग्रेस पार्टी जूट बोल रही है और जूट बोले तब तक तो समझ में आता है मेरे वीडियो को एडिट करकर गलत तरीके से बताने का पाप भी यहाँ पर किया गया मित्रो एक कहते हैं अगर वो सत्ता में आएंगे तो 370 वापिस लाएंगे वो कहते हैं सत्ता में आएंगे तो त्रिपल तलाक वापिस लाएंगे वो कहते हैं सत्ता में आएंगे तो परस्नल लौ इंट्रोड्यूस करेंगे और मैं मानता हूँ कि देश की जनता ने ये नेने करना है कि त्रिपल तलाक वापिस लाना है या नहीं लाना है 370 वापिस लाना है या नहीं लाना है परसनल लोग के आधार पर देश को चलाना है या नहीं चलाना है एक और मोदी जी विकास के मामले में 75 साल के सारे रेकोर्ड तोड़कर एक ऐसे प्रजानमंत्री बनकर उभरे हैं जिनोंने देश की जनता के सामने एक लक्स रखा है कि जब देश की आजादी की सताब्दी मनाई जाएगी 2047 में तब भरत पूर्ण विक्सित देश होगा और ह ये तीनों से घीरे हुआ इंडी एलाइंस है देश की जनता स्पष्ट रूप से मानती है कि मोदी जी के नेतुलतों के साथ रहना है देश का भविश्य इसी में सुरक्सित है देश मोदी जी ही सुरक्सित कर सकते हैं देश मोदी जनता पाटी और उसके साथी दलो का आप समर्थन करिए और मोदी जी को एक नेना एक लीड की और पहुंचा ये धन्यवाद